Hi everyone, welcome back to women circle. आज मैं बात करने वाली हूँ thin endometrium के बारे में कि बच्चेदानी की जो दीवार होती है, endometrium लाइन होती है, वो क्यों पतली हो जाती है, थिन हो जाती है। और जब वो पतली हो जाएगी तो implantation सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब एम्ब्रो वहाँ पे आएगा तो वो चिपक नहीं पाएगा, वो लाइन इतनी पतली होगी कि वहाँ पे चिपक नहीं पाएगा और आपका पीरियड आ जाएगा, implantation फेल हो जाएगा। इसलिए वो लाइनिंग सही होनी बहुत ज़रूरी है, ना ही बहुत मोटी होनी चाहिए, ना ही बहुत पतली होनी चाहिए। अब ये लाइनिंग सही करने के लिए आपको अपना वात और पित्त इसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। जब ये कंट्रोल रहेगा तो आपकी endometrium जो लाइन है वो बहुत सही बनेगी। तो इसको सही करने के लिए आपको जो बहुत ज़्यादा तली भुनी चीज़ें होती हैं या बहुत मसालेदार खाना होता है, इन सभी को आपको अवॉइड करना होगा, बंद करना होगा। और जो बहुत डीप फ्राई किया हुआ खाना होता है उसको भी आपको बंद करना होगा, जैसे कि पूरी है, कचौरी है, पकौड़ी, इस सब चीज़ को आपको कुछ दिनों के लिए बंद करना होगा, जिससे कि आपका वात और पित्त धीरे धीरे कंट्रोल हो जाए। तो ये सभी चीज़ें आपको नहीं लेनी है। अब क्या लेना है आपको, तो आपको ऐसी चीज़ें लेनी है जो आपके वात और पित्त को कंट्रोल करें, जैसे कि आप हरी सब्जियां लें, ताज़े फल लें, आप आंवले का मुरब्बा खा सकती हैं। आंवले का मुरब्बा आप डेली एक खा सकती हैं, सुबह खाली पेट आप सबसे पहले आंवले का मुरब्बा एक खा लें। डेली आपको ऐसे ही करना है। और उसके अलावा आप लिक्विड वाली चीज़ें खूब लें, जैसे कि खीरा है, वाटरमेलन है, इस तरह की बहुत सी जो चीज़ें आती हैं वो आप ज़रूर लें। और उसके अलावा पानी भी आप खूब पिएँ और आप चिया सीड का सेवन करें। आप रात में उसको एक चम्मच एक गिलास में भिगा दें और सुबह इसको आप पिएँ। इससे लाइन जो होगी वो मोटी होगी, जो बहुत पतली होगी आपकी यूट्राइन लाइन वो थिक होगी, वो इतनी अच्छी, इतनी मोटी, इतनी मोटी बनेगी जितनी उसको होना चाहिए। तो आप चिया सीड का सेवन भी ज़रूर करें। और आपको अपनी endometrium लाइन को मोटा करने के लिए थोड़ा सा आपको वर्कआउट ज़रूर करना चाहिए। जब आप वर्कआउट करेंगी, आप वॉक करिए, आप घर में ही कुछ ऐसे काम करिए चलने फिरने वाले, आप जिम भी जा सकती हैं अगर आप जा सकती हैं तो, वरना आप घर में ही कुछ एक्सरसाइज करें। ऐसा करने से ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होगा और जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है तो शरीर के सभी ऑर्गन बहुत अच्छे से वर्क करते हैं और सही से फंक्शन करते हैं, सही से फ्रेश ब्लड वहाँ पे सप्लाई होता है, जिस वजह से जो वो ऑर्गन है वो बहुत अच्छे से इम्प्रूव करेगा, सही से जितना उसको होना चाहिए वो उतना हो जाएगा। और ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने से endometrium लाइनिंग तो अच्छी बनेगी ही, उसके अलावा एग की क्वालिटी भी इम्प्रूव होगी और अंडा भी अच्छी क्वालिटी का बनेगा। और उसके अलावा आप रोज़बेरी का सेवन करें, आप शतावरी का सेवन करें, इन दोनों चीज़ों का सेवन भी आप ज़रूर करें। इससे भी endometrium लाइन जो है वो जो बहुत थिन हो गई है वो धीरे-धीरे सही होने लगेगी। तो इन सभी चीज़ों का आप ध्यान रखिए तो आपकी endometrium लाइन सही हो जाएगी।